नमस्ते, मेरा नाम है धर्मेन्द्र और आप देख रहे हैं asm news. सहकारिता के क्षेत्र में भारत ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। डॉक्टर चंद्रपाल सिंह यादव अंतर्राष्ट्रीय सहकारी गठबंधन यानी ICA international cooperative alliance Asia प्रांत के नए अध्यक्ष चुने गए हैं। यादव इस समय कृषक भारती सहकारी लिमिटेड यानी कृभको के चेयरमैन हैं। साउथ कोरिया के सियोल में मंगलवार को आयोजित चुनाव में उन्होंने जीत दर्ज की है। इतिहास में पहली बार हुआ कि कोई भारतीय इसका अध्यक्ष बना है। इस चुनाव में यादव को एक मिले, जबकि जापान से उनकी प्रतिद्वंदी चितोस अराय को केवल 83 वोट ही मिले। भारत की 100 से अधिक मतों से जीत हुई अंतर्राष्ट्रीय सहकारी राजनीति में एक बड़ी बात है। भारतीय राष्ट्रीय सहकारी संघ के गवर्निंग काउंसिल सदस्य डॉक्टर यादव इस बार मैदान में थे। इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस ICA एक विश्व स्तरीय सहकारी महासंघ है जो इस दुनिया भर में सहकारी आंदोलन का प्रतिनिधित्व करता है। इसकी स्थापना 1995 में दुनिया भर में सहकारी समितियों को एकजुट करने के लिए की गई थी। इस समय 112 देशों के कुल 318 सहकारी संगठन इसके सदस्य हैं, जिनके जरिए यह संगठन दुनिया भर में करीब 1 अरब व्यक्तियों का प्रतिनिधित्व करता है। ICA में 20 सदस्यीय शासी बोर्ड, एक महासभा, 4 क्षेत्र, अफ्रीका, यूरोप, एशिया और अमेरिका क्षेत्रीय संगठन और विषयगत समितियां शामिल हैं। ICA Asia Pacific का मुख्यालय वर्तमान में नई दिल्ली में है। डॉक्टर यादव अपने गांव में प्राथमिक सहकारी समितियों से दूर होकर भारतीय राष्ट्रीय सहकारी संघ के अध्यक्ष के पद तक पहुंचने के 30 वर्षों से अधिक समय से भारतीय सहकारिता आंदोलन के अग्रणी नेता हैं। यादव ने पड़ोसी देशों नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका को शिक्षा और प्रशिक्षण प्रदान करने में सहायता की है। सहकारी शिक्षा के क्षेत्र में मलेशिया और अन्य देशों के साथ सहयोग को भी मजबूत किया गया है। क्या करती है कृभको? कृषक भारती सहकारी लिमिटेड एक भारतीय सहकारी समिति है जो मुख्य रूप से यूरिया खाद बनाती है। समाज की स्थापना भारत सरकार द्वारा वर्ष 1980 में इसकी स्थापना की गई थी। Chandrapal singh yadav 1996 से इसके अध्यक्ष हैं। ASM news media group की ओर से डॉक्टर Chandrapal singh yadav को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई। और आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट माध्यम से हमें जरूर बताएं। आसपास की खबरों के साथ देश विदेश की खबरों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।